Hello viewers, welcome back to Preeti's flavour. आज हम बनाने वाले हैं मटर का बहुत ही टेस्टी अचार। ये मोस्टली सभी को बहुत पसंद आता है। इसको बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं मटर का एकदम टेस्टी वाला अचार। तो इसके लिए क्या करना है, हमें मटर लेनी है। मटर के जो बड़े वाले दाने होते हैं ना, वो हमें लेने हैं। छोटे वाले दाने हमें नहीं यूज़ करने हैं। तो दूसरी तरफ हम लेंगे पानी। पानी हमें मटर से ज़्यादा ही लेना है, क्योंकि मटर हमारी अच्छे से डिप हो जाए और मटर हमारी बॉईल होगी। तो इसके लिए पानी हम ज़्यादा ही लेंगे। जब पानी हमारा गर्म हो जाएगा तब हम इसमें ऐड कर देंगे मटर, और मटर के साथ ही हमें इसमें ऐड कर देनी है चीनी। चीनी हम इसलिए ऐड करते हैं, इससे एक तो इसका कलर मेंटेन रहता है और दूसरा इसकी स्वीटनेस बनी रहती है। जब हम मटर हमारी बॉईल होके ऊपर आ जाएगी इस तरह से, तब हमें गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है और हम मटर का पानी रिमूव कर देंगे। और दूसरी तरफ हम लेंगे एकदम ठंडा पानी। ठंडे पानी में हम मटर को ऐड कर देंगे। इस प्रोसेस को शॉक देना बोलते हैं, जिससे कि मटर हमारी ओवर कुक नहीं होती है। इसको हम दो मिनट के लिए इसी तरह से रहने देंगे। इसके बाद इसका पानी हम रिमूव कर देंगे। दूसरी तरफ हम लेंगे एक प्लेट और उस पर हम ऐड करेंगे टिश्यू पेपर या किचन टॉवल। इसके बाद हम मटर को इस पर फैला देंगे इस तरह से। और जो मटर का पानी होगा ना, उसको हमें निकालना है। इसके लिए हम क्या करेंगे, इस तरह से टिश्यू पेपर से मटर को हम अच्छे से ड्राई कर लेंगे, जिससे कि इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर ना रहे।
या फिर इसको किचन टॉवल पे रख के इसको इस तरह से ड्राई कर सकते हैं, जिससे कि इसमें बिल्कुल भी पानी ना रहे, या फिर फ़ैन के नीचे रख सकते हैं।
और दूसरी तरफ हम लेंगे एक पैन। गैस का फ्लेम हमें लो रखना है। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ साबुत धनिया, सौंफ, जीरा, काली मिर्च के दाने और थोड़ी सी मेथी, मेथी दाना। इन मसालों को हमें पैन में डालकर कंटिन्यू चलाते हुए रोस्ट कर लेना है। गैस का फ्लेम हमें एकदम लो रखना है। लो फ्लेम पे ही हमें मसालों को रोस्ट करना है। मसाले हमारे रोस्ट हो गए हैं। गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे। अब हम इनको एक प्लेट में निकाल के रख देंगे दो मिनट के लिए।
मसाले हमारे ठंडे हो चुके हैं, अब हम इनको जार में ऐड करेंगे और एक दरदरा सा पाउडर तैयार कर लेंगे। बिल्कुल इस तरह से, ज़्यादा बारीक नहीं करना है। दूसरी तरफ हम लेंगे पैन और उसमें लेंगे हम मस्टर्ड ऑयल। ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे हींग। हींग से फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। और इसके साथ हम इसमें ऐड करेंगे पीली सरसों के दाने और थोड़ी सी अजवाइन। और इसके साथ हम इसमें ऐड कर देंगे मसाले जो हमने रोस्ट करके ग्राइंड किए थे। इनको हमें मिक्स कर देना है। गैस का फ्लेम हमें ऑफ कर देना है क्योंकि मसाले हमारे ऑलरेडी रोस्ट किए हुए हैं। इसके साथ हम इसमें ऐड करेंगे रेड चिली पाउडर, थोड़ी सी हल्दी। इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है। अब हम इन मसालों को मटर में ऐड कर देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे सॉल्ट। अब हम इसको मिक्स कर देंगे। तैयार है हमारा Matar का बहुत ही टेस्टी वाला अचार। इसके साथ इसमें एक चीज़ और ऐड करनी है हमें। तीखे के लिए हमने इसमें चिली पाउडर ऐड कर दिया था। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून विनेगर। इससे इसमें खट्टापन आता है और इसको हम लंबे टाइम तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो यहाँ पे लेंगे हम एक कांच का कोई भी बर्तन ले लेंगे, उसमें हम स्टोर करके लंबे समय तक रख सकते हैं। इसको आप चाहें तो एक साल भी रख के खा सकते हैं। आप ज़्यादा सा Matar Ka Achar बना लीजिए और एक साल तक स्टोर करके खा सकते हैं। बनाइए और एंजॉय कीजिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेरी ये वीडियो कैसी लगी आप लोगों को। मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।